Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे INS Imphal वॉरशिप के बारे में। हिंद महासागर में चीन की बढ़ती घुसपैठ के बीच नया स्टील्थ गाइडेड मिसाइल से लैस INS Imphal वॉरशिप भारतीय नौसेना में शामिल हो गया है। रक्षामंत्री राजनाथ सिंह ने INS इंफाल को मुंबई डॉकयार्ड में कमीशन किया। यह वॉरशिप नौसेना की पश्चिमी कमान में शामिल होगा। अब हम बात करेंगे INS Imphal वॉरशिप के बारे में। यह डिस्ट्रॉयड वॉरशिप सतह से सतह पर मार करने वाली 8 बराक और 16 BRAHMOS एंटीशिप मिसाइल, सर्विलांस रडार, 76 MM रैपिड माउंट गन, एंटी सबमरीन टॉरपीडो से लैस है। रक्षा मंत्रालय के मुंबई स्थित शिपयार्ड मझगांव डॉकशिप बिल्डर्स लिमिटेड ने imphal को बनाया है। इस वॉरशिप को बंदरगाह और समुद्र में टेस्टिंग के बाद 20 अक्टूबर 2023 को भारतीय नौसेना को सौंपा गया था। imphal पहला वॉरशिप है जिसका नाम नॉर्थ ईस्ट के एक शहर पर रखा गया है। इसके लिए राष्ट्रपति ने 16 अप्रैल 2019 को मंजूरी भी दे दी थी। इस वॉरशिप का 75% हिस्सा पूरी तरह से स्वदेशी है। इसके निर्माण में स्वदेशी स्टील DMR 249A का इस्तेमाल किया गया है, यानी इसका 75% हिस्सा पूरी तरीके से स्वदेशी है। INS Imphal विशाखापट्टनम कैटेगरी के 4 डिस्ट्रॉयड में से तीसरा है, जिसे भारतीय नौसेना के in house organisation warship design bureau ने डिजाइन किया है। INS Imphal को भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में मणिपुर के बलिदान और योगदान के लिए श्रद्धांजलि कहा गया है, चाहे वह 1891 का एंग्लो मणिपुर युद्ध हो या फिर 14 अप्रैल 1944 को मोइरांग वॉर हो, जिसमें पहली बार नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आईएनए का झंडा फहराया था। अब हम बात करेंगे इसकी पृष्ठभूमि और नामकरण के बारे में। INS Imphal को उत्तर पूर्व के एक शहर के नाम पर रखा जाने वाला पहला युद्धपोत होने का अनूठा गौरव प्राप्त है, जो राष्ट्र और भारतीय नौसेना के लिए उत्तर पूर्व क्षेत्र और मणिपुर के महत्व और योगदान को रेखांकित करता है। इस जहाज की आधारशिला 19 मई 2017 को रखी गई थी और जहाज का 20 अप्रैल 2019 को जलावरण किया गया था। जहाज 28 अप्रैल 2023 को अपनी पहली समुद्री सैर के लिए रवाना हुआ और 20 अक्टूबर 2023 को इसकी डिलीवरी के साथ इसका बंदरगाह और समुद्र में व्यापक परीक्षण किया गया, जो 6 महीने से कम की रिकॉर्ड समय सीमा को चिन्हित करता है।
INS Imphal के निर्माण और परीक्षण में लगा समय किसी भी स्वदेशी विध्वंसक के लिए सबसे कम समय है। जहाज ने अपने कमीशन होने से पहले विस्तारित रेंज वाली BRAHMOS मिसाइल का पहला परीक्षण सफलतापूर्वक पूरा किया, जिससे इसे हथियार तैयार बना दिया। वर्तमान में जहाजों पर हमलों को लेकर सरकार भी गंभीर है। रक्षामंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत सरकार ने एमवी केम प्लूटो पर ड्रोन हमले और लाल सागर में एमवी साई बाबा पर हमले को गंभीरता से लिया है। मर्चेंट nevy जहाजों पर हालिया हमलों के बाद भारत ने समुद्र में गश्त बढ़ा दी है। नौसेना प्रमुख एडमिरल ने कहा है कि हमारे पास समुद्री लुटेरों और ड्रोन हमलों का मुकाबला करने के लिए 15 अल्फा और ब्रावो कैटेगरी के चार विध्वंसक तैनात हैं। इनमें पी एट आई विमान, डॉर्नियर्स, सी गार्डियन, हेलीकॉप्टर और तटरक्षक जहाज भी शामिल हैं। अगर इस वॉरशिप की बात की जाए तो सबसे कम समय में बनकर तैयार हुआ वॉरशिप imphal ही है। imphal के बनाने और उसके टेस्टिंग में लगा समय किसी भी भारतीय डिस्ट्रॉयड वॉरशिप के बनने में लगे समय में सबसे कम वक्त है। imphal की आधारशिला 19 मई 2017 को रखी गई थी और जहाज को 20 अप्रैल 2019 को पानी में उतारा गया था। imphal 28 अप्रैल 2023 को अपने पहले समुद्री परीक्षण के लिए रवाना हुआ था। छह महीने की रिकॉर्ड समय सीमा के भीतर 20 अक्टूबर 2023 को इसकी डिलीवरी हो गई। इससे पहले भारतीय नौसेना में प्रोजेक्ट 15 बी के तहत बने INS विशाखापट्टनम को 21 नवंबर 2021 को और INS मरमगांव को 18 दिसंबर 2022 को कमीशन किया गया था। वर्तमान समय में नौसेना के पास 132 जंगी जहाज हैं, जिनमें से सड़सठ ऐसे हैं जो पूरी तरीके से तैयार अभी नहीं हैं। भारतीय नौसेना फिलहाल कोलकाता क्लास, दिल्ली क्लास और राजपूत क्लास के 11 गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयड समेत 132 वॉरशिप का संचालन कर रही है। इनमें सड़सठ जहाज अभी पूरी तरीके से तैयार नहीं है। नौसेना प्रमुख एडमिरल के अनुसार 2035 तक 170 से 175 जहाजों का बेड़ा तैयार करने का लक्ष्य रखा गया है। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.